Hello friends, most welcome, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Hindi techniques two में। दोस्तों अगर आप एक blogger हैं और आपकी website blogger डॉट कॉम पर बनी हुई है तो हमारे चैनल को हंड्रेड परसेंट सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि blogger डॉट कॉम से रिलेटेड हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम अपने चैनल पर देते हैं। फिलहाल दोस्तों बात करेंगे blogger डॉट कॉम पर आने वाली एक एरर की, index though block by robot T X T. दोस्तों क्या है ये, कैसे वर्क करता है, क्या आपके चैनल के लिए सही है या गलत है, और अगर गलत है तो कैसे आप इसको फिक्स कर सकते हैं, सारी चीजें इस वीडियो में क्लियर करेंगे। वीडियो को लास्ट तक का जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में प्रेस करें ये बेल आइकन, जिससे कि हमारा कोई भी नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे ये जो एरर है, ये जो मैसेज है, ये जो वार्निंग है, ये blogger डॉट कॉम के साथ साथ वर्डप्रेस पर भी आती है, क्योंकि ये एक अलग तरह की प्रॉब्लम है, वो मैं आपको वेबसाइट पर चलकर बताता हूँ। तो चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ अपनी वेबसाइट पर। यहाँ देखिए ब्राउजर ओपन करना है, यहाँ पर टाइप करना है हिंदी टेक्निक्स डॉट कॉम। दोस्तों ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है और इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसको आप यहाँ से देखिए, यहाँ आपको फॉलो का बटन दिखाई दे रहा है, इस फॉलो के बटन पर क्लिक करके इस वेबसाइट को फॉलो ज़रूर करिएगा। यहाँ से आपको blogger डॉट कॉम से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो फिलहाल दोस्तों हम चलते हैं अपनी जीमेल पर, जहाँ पर हमको ये रिलेटेड blogger डॉट कॉम से रिलेटेड मैसेज आया हुआ है, जिसमें हमें लिखा है कि robot dot T X T ने हमारा जो इंडेक्स है उसको ब्लॉक कर दिया है। हम नीचे स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर आपको दिखाते हैं क्या मैसेज आता है google search console में। तो यहाँ देखिए कवरेज इशू डिटेक्टेड, यहाँ पर लिखा है indexed though block by robot T X T. तो दोस्तों आखिर में ये है क्या, तो चलिए मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे, जब भी हम गूगल में कोई भी चीज़ सर्च करते हैं तो उससे रिलेटेड जितने भी कीवर्ड्स होते हैं वो वेबसाइट निकलकर हमारे सामने आ जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपने वेबसाइट बनाई है और जो गूगल है या कोई और सर्च इंजन है वो आपकी वेबसाइट के जो पेजेस हैं उनको सर्च करता है, इसके अलावा जितने भी पोस्ट हैं उनको सर्च करता है, उनको क्रॉल करता है और साथ ही साथ इंडेक्स भी करता है। तो यहाँ पर क्या करते हैं कि हमारे जो टैग्स होते हैं, जो हम इसमें टैग यूज़ करते हैं वो, और जो हमारे लेबल्स होते हैं, लेबल्स का मतलब कैटेगरी, तो ये दोनों चीज़ें अगर हमारी इंडेक्स हो जाती हैं तो ये एरर हमारा आता है। जो एरर अभी आपको दिख रहा है ये एरर आता है। अगर ये जो दोनों चीज़ें हैं, एक तो टैग्स और एक हमारे लेबल्स, ये अगर सर्च में आ जाएं तो ये एरर हमको देखने को मिलता है। दोस्तों सर्च में आने से इसमें क्या प्रॉब्लम होती है, सपोज करिए हमने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से रिलेटेड कोई भी पोस्ट अपलोड किया या कोई भी आर्टिकल लिखा अब हमने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का टैग उसमें भी यूज किया और हमने अगला जो आर्टिकल लिखा है उसमें भी टैग यूज़ किया। तो ये दोनों अलग अलग जगह पर हमने टैग यूज़ किए, लेकिन ये सेम टैग हैं। तो यहाँ पर इंडेक्सिंग में क्या होता है, ये डुप्लीकेट शो होता है। दोस्तों क्रॉल करना और इंडेक्स करना दो अलग अलग चीज़ें हैं। क्रॉल करने का मतलब है जो कोई भी सर्च इंजन है वो हमारी वेबसाइट से जो इनपुट है उसको एक्सेप्ट करता है, उसको नोट करता है कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें अवेलेबल है, उसको क्रॉल बोलते हैं। और जब वो किसी व्यूअर के सामने जाकर दिखाता है उसको, इसको इंडेक्सिंग बोलते हैं। तो हमारे टैग्स क्रॉल तो होने चाहिए, हमारे जो कैटेगरी है, जो हमारे लेबल्स हैं वो क्रॉल तो होने चाहिए, लेकिन उनको इंडेक्स नहीं होना चाहिए, क्योंकि इंडेक्स अगर होगा तो वहाँ पर डुप्लीकेसी का इशू आएगा। इसलिए जब हमारे जो टैग्स है, हमारी कैटेगरी है, वो इंडेक्स हो जाती है और लोगों के सामने जाने लगती है, तो उस केस में क्या होता है, जो गूगल है या कोई भी सर्च इंजन है वो इसको डुप्लीकेट ठहरा देता है और इसीलिए जो robot dot T X T है वो इसको ब्लॉक कर देता है। दोस्तों हमारी वेबसाइट के लिए ये मैसेज अच्छा है, क्योंकि अगर इस तरह की कोई डुप्लीकेसी वहां पर शो होती है तो robot dot T X T उसको ब्लॉक कर देता है। अब चलते हैं अपनी वेबसाइट पर और दिखाते हैं आपको कि कैसे यहाँ पर हमारे जो कैटेगरी है, हमारे जो टैग्स हैं वो सर्च में आते हैं। यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पर लिखेंगे साइट, उसके बाद अपनी वेबसाइट का नाम। अगर आपकी कोई भी वेबसाइट तो आप साइट लिखें, उसके बाद यहाँ पर ये डबल डॉट वाला जो सिंबल है इसको लिखें, उसके बाद इसको सर्च कर दें। तो देखें हमारी देखो Hindi techniques dot com website से रिलेटेड सारी चीज़ें हमारी सर्च में आती हैं। यहाँ देखिए हमारे पेजेस हैं, मेन पेज है, होम पेज है, सारी चीज़ें सर्च में आ रही हैं। अब हमको ये देखना है कि कहीं हमारा जो कैटेगरी है या फिर जो लेबल्स हैं या टैग्स हैं वो तो सर्च में नहीं आ रहे। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ आपको दिख रही है, home A P S. A P S एक लेबल है जो हमने अपनी वेबसाइट में बनाया है और ये लेबल यहाँ पर सर्च में आ रहा है। अगले पेज पर चलते हैं तो यहाँ पर देखिए स्कॉलरशिप से रिलेटेड एक मेरा वो है लेबल, तो ये भी सर्च में आ रहा है, ए पी एस भी सर्च में आ रहा है, एजुकेशन मेरा एक लेबल है, एक कैटेगरी है, वो भी सर्च में आ रही है। तो यहाँ पर जो कैटेगरी है वो सर्च में नहीं आनी चाहिए। अगर आपकी सर्च में आ रही है तो इसको आपको फिक्स करना होगा। तो आप इतनी बात तो समझ गए कि ये आपकी वेबसाइट के लिए जो मैसेज आता है ये कोई खतरा नहीं है, ये कोई एरर नहीं है, ये सिर्फ एक वार्निंग है। अब चलते हैं google search console पर। दोस्तों सारी चीज़ें ध्यान से देखनी है आपको अगर आप सीखना चाहते हैं तो। ये देखिए google search console पर जाते हैं हम और यहाँ पर जाने के बाद जो हमारी वेबसाइट है, ये हमारी वेबसाइट अटैच है, यहाँ पर ये वेबसाइट है। इसके अलावा कोई दूसरी वेबसाइट है तो आपको वही रखनी है जिस पर मैसेज आया है, जिस पर आपका मेल आया है ये वार्निंग का। तो यहाँ पर उसके बाद हम कवरेज में जाते हैं, कवरेज इशू था तो यहाँ पर देखिए एरर हमारा एक भी नहीं है। अगर कोई एरर होता तो हमें प्रॉब्लम होती, तो फिलहाल एरर कोई नहीं है, कुछ दिन पहले था लेकिन अब वो सॉल्व हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए वैलिड विद वार्निंग, मतलब ये पेज वैलिड है लेकिन इसमें वार्निंग आ रही है। तो क्या वार्निंग है वो चलिए नीचे स्क्रॉल करते हैं, ये लिखा हुआ है index though block by robot T X T, इस पर हमने क्लिक करना है तो हमको ये दिखेगा। ये देखिए Hindi techniques dot com label A M U Aligarh, यहाँ पर जो सर्च रिजल्ट है वो पाँच हैं और यही लेबल है जो बार बार रिपीट हो रहा है, डुप्लीकेसी में आ रहा है। ऐसे ये एजुकेशन है, इसमें भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो डुप्लीकेसी में आ रही हैं। तो ये डुप्लीकेसी में इसीलिए आ रही हैं ना क्योंकि ये लोगों के सामने दिख रही हैं, ये इंडेक्स हो रही हैं, तो आपके जो लेबल है वो इंडेक्स नहीं होने चाहिए। अब इंडेक्स नहीं होने के लिए हमको क्या करना होगा, अपने blogger डॉट कॉम पर जाना होगा। blogger डॉट कॉम पर जाते हैं और देखिए ये हमारी वेबसाइट मैं यहीं से मेंटेन करता हूँ। इसके व्यू भी देख लीजिए, सैंतालीस हज़ार, छियालीस हज़ार, अस्सी हज़ार। कौन कहता है कि blogger डॉट कॉम पर व्यूज़ नहीं आते, काफ़ी अच्छे व्यूज़ आते हैं। देखिए मेरे कल के व्यू कितने हैं, कल के व्यू हैं मेरे दो लाख सैंतालीस हज़ार और अभी देखो सुबह ग्यारह बजे हैं, ग्यारह बजे तक बासठ हज़ार व्यू आ चुके हैं दोस्तों। तो blogger डॉट कॉम पर भी आप एक अच्छी वेबसाइट बना सकते हैं। तो blogger डॉट कॉम पर जाने के बाद सेटिंग में जाना है आपको, और सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर robot dot T X T होगा जिसने हमारा जो लेबल है वो ब्लॉक किया है। देखिए यहाँ पर enable custom robot T X T, यानी ये एनेबल्ड है ऑलरेडी। और यहाँ पर जो मैंने अपनी वेबसाइट का साइट मैप जनरेट करके यहाँ पर हमने लिखा हुआ है। अगर साइट मैप कैसे जनरेट करते हैं वो आपको जानना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। तो हम robot dot T X T पर जाते हैं तो हमने क्या है यहाँ पर देखिए डिसअलाउ सर्च और अलाउ यहाँ पर कुछ नहीं है। इसका मतलब हमने जो अपने लेबल हैं और अपने जो टैग्स हैं उनको डिसअलाउ नहीं किया है इंडेक्सिंग के लिए। तो इंडेक्सिंग के लिए हमने डिसअलाउ नहीं किया है तो वो इंडेक्स में आ रहे हैं और इसीलिए डुप्लीकेसी शो होती है। तो हमको क्या करना है, यहाँ डिसअलाउ के नीचे एक बार एंटर करना है और यहाँ पर हमें पेस्ट कर देना है डिसअलाउ टैग्स और डिसअलाउ कैटेगरी। तो उसको मैंने यहाँ पर लिखकर आपको दिया हुआ है, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से उसको कॉपी कर लें। देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको, ये दोनों चीज़ें डिसअलाउ, उसके बाद कैटेगरी, डिसअलाउ, उसके बाद टैग्स, ये दोनों चीज़ें आपको यहाँ से कॉपी करके और वहाँ पर पेस्ट करनी है अपने blogger की सेटिंग में। तो ये दोनों चीज़ें आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, वहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसको हमने पेस्ट करना है, पेस्ट कर दिया डिसअलाउ कैटेगरी और डिसअलाउ टैग्स। अब क्या होगा, ये इंडेक्स नहीं होंगे और हमें ये एरर दोबारा से देखने को नहीं मिलेगा। अब हम इसको सेव कर देते हैं। देखिए सेटिंग सेव हो चुकी है। अब हमने क्या करना है, दोबारा से google search console में जाना है और यहाँ पर जाकर बैक करना है एक बार, और यहाँ पर देखिए not started, यानी अभी हमने इसको फिक्स नहीं किया है, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद वैलिडेट फिक्स पर क्लिक कर दीजिए, प्रोसेसिंग स्टेट अपडेट। अब ये वैलिडेशन हमारा स्टार्ट हो चुका है। जैसे जैसे हमारे अनइंडेक्स हो जाएंगे वो टैग्स और जो लेबल हैं अनइंडेक्स हो जाएंगे, तो ये हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। फिलहाल वैलिडेशन स्टार्ट हो चुका है और कुछ ही दिन में ये वैलिडेशन हमारा फिक्स हो जाएगा और हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आगे से भी हमें ये एरर कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों छोटा सा प्रोसेस था लेकिन ध्यान से देखना था आपको। इसके अलावा अगर समझ में नहीं आया तो दोबारा से मेरी वीडियो को रिपीट कर सकते हैं। और अगर आपको कोई सवाल है blogger डॉट कॉम से रिलेटेड या google search console से तो हमारे कमेंट सेक्शन में आकर हमसे पूछ सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।